असी सब्द, प्रति मिनिट, स्टार्ट बरसात के दिन थे और तब बरसात का एक अलग ही मिजाज हुआ करता था दिमाग में 15 जून मानसून की डेड लाइन तै थी और सायद बादल भी उन दिनों बादे के पावंद और इमानदार हुआ करते थे या अगर कभी कुछ दिन की उँच नीच हो भी जाए तो उसके लिए ना तो बादलों से सिकवा होता था ना दिमाग में बना डेड लाइन का स्वास्त पर बुरा असर पड़ता था पर साथ तब अपर लेग लेविल और लोवर लेग लेविल की मारफद नलकी टोटी अथवा पानी की घड़े से नहीं जुड़ी थी नाहीं मौसम की जानकारी पूरवानुमान, सहित, साम की खबरों और दैनिक जीवन का अभिन्न हिस्सा बनी हुई थी बरसात आती गर्मी से जुलसाई, जमीन और पेड पोधों को राहत देने और देखते ही देखते पहाड, मैदान, खपरेलें, दीवारें हरी हो जाती और चोतरफा जल्थल ही जल्थल हो जाता दिनों और हप्तों सूरज के दीदार ना होते और बाहर एक बहुत बड़े गुसल खाने में बदल जाता जहां हर चीज नहाती और गुसलें सेहत लेती रहती सहर के पकडंडी नुमा सडकें और हतेली सी गहरी नालियां बरसाद के हलके जहलों में ही पानी में डूब जाती और जब पानी थोड़ा जम कर गिरता तो घरों से लेकर दुकाने और कार खाने सब बरसात के रहम पर होते बड़े घर के पास से बहने बाला खुला गंदा नाला पछाड़े खाता बे काबू हो जाता और क्योंकि सहर का यह इलाका नसेब मैं था इसलिए बहते पानी के ताओ में रास्ते का जो कुछ समेट में आता सब बह जाता थोड़ी दूर बहती पातरा की और बैसे समेट में आने को घूरे के कचरे और पीठों पर जमी लकडी की थप्पियों और टालों के अलावा कुछ था नहीं क्योंकि आसपास लकडी के कार खानों के अलावा कचवाडे थे या खुले मैदान सबसे आखिर में बिलकुल पातरा के किनारे बड़े अबबा का पीठा था और उस समय भाई जान जहां सहर की पहली आधुने डेरी खोलने का प्रियोग कर रहे थे वहां कई दरजन पंजाब की भैसे पाली थी पानी जब भी जम के गिरता और इकठा होकर मंजधार की सकल में पातरा की और बहना सुरू होता सारे पीछे बाले अपनी अपनी लकडी की देख रेख और हिफाज़त में लग जाते एक आपसी सहमती के अंतरगत किसी पीठे की लकडी बैकर दूसरी जगह चली जाए तो इमानदारी से उसकी खबर मालिक को कर दी जाती थी और लकडी लोटा दी जाती थी पानी गिरते में लोग हाथ ठेले लिये अपनी अपनी लकडी पहचान कर इकठा करवाते फिरते थे कर वादेन का दूस्ट ऊसे वाते सकते वानी लकडी जाए पन का